नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Dr. Disha Prajapati और आपका स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, मुंह में अगर एक भी दांत नहीं है तो उस टाइम पे नए दांत लगवाने के कितने ऑप्शंस अवेलेबल होते हैं, उसी टॉपिक के बारे में हम आज के वीडियो में बात करने वाले हैं। क्योंकि बहुत सारे लोग ऐसे हैं जिन्हें पता है कि अगर सारे ही दांत निकाल दिए गए हैं तो एक बत्तीस ही ऑप्शन बचता है हमारे नए दांत बिठाने का। अगर आप भी ऐसा कुछ सोचते हैं तो इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिए, क्योंकि अगर आपके मुंह में एक भी दांत नहीं है तो उसके भी तीन या चार ऑप्शन है आपके पास नए दांत बिठाने के। और साथ साथ हम इसी टॉपिक के बारे में बात करेंगे कि ये जो भी सारे ऑप्शंस है उसके एडवांटेज क्या है और डिसएडवांटेज क्या है और ये हर एक ऑप्शन में खर्चा कितना आता है। सो दोस्तों, इस वीडियो में मेरे साथ एंड तक बने रहिए ताकि आप कोई भी इंफॉर्मेशन मिस ना करें। सबसे पहले शुरू करते हैं कि दांत बिठाने के सबसे पहले ऑप्शन के साथ, और सबसे पहला और मोस्ट कॉमन जो शायद आपको भी पता होगा वो ऑप्शन है complete denture, removable complete denture, यानी निकालने पहनने वाला बत्तीसी, अगर हम रेगुलर भाषा में समझे तो। ये जो बत्तीसी होता है वो ऊपर के और नीचे की तरफ बिठाया जाता है फुल, आपके सारे ही दांत निकाल देने के बाद कंप्लीट denture इसीलिए कहा जाता है क्योंकि वो आपकी फुल आर्च पे बिठाया जाता है। दांत निकलवाने के बाद आपकी जो भी हड्डी बचती है उसके ऊपर के जो भी टिश्यूज होते हैं उसी के सपोर्ट से वो आपके मुंह में बिठाया जाता है। तो जितना आपकी हड्डी का और टिश्यू का सपोर्ट अच्छा रहता है उतना अच्छा फिटिंग आता है आपके रिमूवेबल कंप्लीट denture का, यानी कि आपकी निकालने पहनने वाली बत्तीसी का। क्योंकि ये टिश्यू सपोर्टेड होता है तो उसमें आपके जो भी हड्डी होती है उसका और टिश्यू का सपोर्ट्स बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। ये दो प्रकार के मटेरियल से बनाया जाता है, एक होता है एक्रेलिक मटेरियल और दूसरा होता है थोड़ा सा फ्लेक्सिबल मटेरियल। तो दो टाइप के मटेरियल से ये बनाया जाता है। ये किस तरह से बनाया जाता है उसके लिए मैंने एक सेपरेट वीडियो बनाया है जिसका लिंक दे दूंगी मैं ऊपर, आपने अगर वो नहीं देखा है तो वो भी ज़रूर देखिए। उसमें मैंने जो भी बत्तीसी कितने स्टेप्स में बिठाई जाती है और किस तरह से बिठाई जाती है उसके बारे में सारी ही इन्फॉर्मेशन दी है। अब बात करेंगे कि ये बत्तीसी का एडवांटेज क्या होता है और डिसएडवांटेज क्या होता है। तो उसका सबसे पहला फ़ायदा यही होता है कि ये सबसे सस्ता ऑप्शन है। इसके आगे हम जिस भी ऑप्शन के बारे में बात करने वाले हैं वो आपकी निकालने पहनने वाली बत्तीसी से थोड़ा महंगा ऑप्शन है, तो ये उससे काफ़ी सस्ता ऑप्शन है। दूसरा है कि एक बार अगर आपके सारे दांत निकालने के बाद आपकी हड्डी मजबूत हो गई है, सारा हीलिंग प्रोसेस अच्छे से हो गया है, तो इसे हम सात से आठ दिन के अंदर भी बना के बिठा सकते हैं पेशेंट के मुंह में। अगर आपको ये अच्छे से एडजस्ट हो गई बत्तीसी तो आप इसके ऊपर हर एक प्रकार का खाना बहुत ही अच्छी तरह से खा सकते हैं। And last but not least, क्योंकि दांत निकलवाने के बाद मुंह जो होता है वो पूरा पिचक जाता है, यानी कि ऐसे दबा दबा सा दिखता है, तो बत्तीसी देने के बाद पेशेंट का जो चेहरा होता है वो नॉर्मल या थोड़ा सा यंग दिखता है, उनकी उम्र कम दिखने लगती है। मैं यहाँ पर एक फ़ोटो लगा दूंगी जो मेरे ही पेशेंट्स की है, जिनको बिना denture के और विथ denture आप देख सकते हैं कि दिखने में भी कितना ज़्यादा फर्क पड़ता है। तो ये थे कुछ उसके मेन एडवांटेजेस। अब बात करेंगे डिसएडवांटेज की। तो आ, क्योंकि ये निकालने पहनने वाला है तो सबसे पहला होता है कि इसको आपको निकालना है, साफ करना है और पहनना है, ये सबसे पहला डिसएडवांटेज है। दूसरा है कि ये जब भी हम पेशेंट्स को देते हैं तो शुरुआत की दिनों में पेशेंट्स को थोड़ा सा डिस्कम्फर्ट होता है, कहीं पे चुभता है पेशेंट को, कहीं पे उनको छाला आ जाता है, तो इस प्रकार की थोड़ी बहुत प्रॉब्लम होती है शुरुआत में एडजस्ट होने तक। बहुत सारे पेशेंट्स इसके साथ एडजस्ट नहीं भी कर पाते हैं, तो अगर आप पेशेंट अच्छे से एडजस्ट नहीं कर पाते हैं तो वो पेशेंट्स इसे बनाने के बाद भी पहनते नहीं है। सो ये भी एक उसका डिसएडवांटेज बोल सकते हैं आप। और उसका मेन होता है कि जो ताड़ू होता है आपका, पैलेट जिसे बोलते हैं, तो वो ताड़ू पे भी उसका पूरा एक्सटेंशन होने की वजह से पेशेंट को शुरुआती दिनों में बोलने में भी थोड़ी सी परेशानी का सामना करना पड़ सकता है। तो ये थे कुछ उसके डिसएडवांटेजेस। अब बात करेंगे दूसरे ऑप्शन के बारे में। तो दूसरा ऑप्शन है जिसमें इम्प्लांट की मदद से आपको denture दिया जाता है, यानी कि इम्प्लांट सपोर्टेड denture या तो उसमें आपके नीचे के साइड पे दो इम्प्लांट और ऊपर के साइड पे मिनिमम दो इम्प्लांट डाल के वो दो इम्प्लांट के सपोर्ट से आपका जो भी बत्तीसी है वो बिठाया जाता है। बिठाते बत्तीसी है बट वो इम्प्लांट के सपोर्ट से वहाँ पर बिठाया जाता है। तो आपके जबड़े के अंदर इम्प्लांट डाल के उसे हील होने के लिए छोड़ दिया जाता है। उसके ऊपर जो आपका इम्प्लांट है उसके ऊपर एक स्पेशल अटैचमेंट दिया जाता है जिसमें बॉल शेप का रिटेनर या फिर रिटेनर बॉल्स भी कहते हैं उसे, वो दिया जाता है। और आपका जो बत्तीसी बनाया जाता है उसके अंदर वो जो बॉल दिए हैं इम्प्लांट में उसके ऊपर फिट हो सके वैसा एक स्पेशल अटैचमेंट दिया जाता है, ताकि जो इम्प्लांट पे आपको राउंड बॉल अटैचमेंट दिया था उसके ऊपर जब आप बत्तीसी बिठाते हैं तो वो अच्छे से वहाँ पर फिक्स हो जाती है। सो, इस तरह से इम्प्लांट के सपोर्ट से भी बत्तीसी दी जाती है जिनमें बहुत ज़्यादा टिश्यू का सपोर्ट अच्छा नहीं था या जिनमें बहुत ज़्यादा हड्डी नहीं थी या जिनको जो सादा वाला निकालने पहनने वाला denture था वो एडजस्ट नहीं हुआ। इस टाइप के कुछ केसेस में इस प्रकार से इम्प्लांट के सपोर्ट से भी denture दिया जाता है। इस denture के एडवांटेज और डिसएडवांटेज पहले वाले denture से बहुत ज़्यादा सिमिलर है, सिर्फ एक चीज़ को छोड़ के। एक है कि इसमें वो इम्प्लांट के सपोर्ट से फिक्स होता है, यानी कि पहले वाला जो था वो टिश्यू के सपोर्ट से था, ये इम्प्लांट के सपोर्ट की होने की वजह से उसका ग्रिप बहुत ज़्यादा अच्छा रहता है, यानी कि पेशेंट का जो एडजस्टमेंट टाइम है वो कम हो जाता है। बट उसका डिसएडवांटेज ये है सामने कि ये इम्प्लांट के सपोर्ट से बिठाया है, यानी कि आपको इम्प्लांट का भी खर्चा आता है, साथ साथ आपकी बत्तीसी का भी खर्चा आता है। ये सारे ही ऑप्शंस में कितना खर्चा आएगा उसके बारे में हम इसी वीडियो के एंड में बात करने वाले हैं। अब बात करेंगे तीसरे ऑप्शन की, तो उसमें इम्प्लांट के सपोर्ट से आपको फिक्स denture दिया जाता है, यानी कि फिक्स denture जो रहता है वो आपको इम्प्लांट के सपोर्ट से दिया जाता है, जो आपके अंदर ही फिक्स किया जाता है। उस केस में आपको नीचे के साइड पे चार इम्प्लांट, मिनिमम चार इम्प्लांट तो चाहिए उस केस में, और ऊपर के जबड़े में भी चार इम्प्लांट डाले जाते हैं और वो इम्प्लांट के सपोर्ट से ही जो बत्तीसी होती है वो आपकी जो रीच है, यानी कि आपका जो रीच था, टिश्यू जो बचा था बोन, वो उसके वहाँ पर फिक्स किया जाता है।
ये जो ऑप्शन है वो बहुत ही अच्छा ऑप्शन है क्योंकि इसमें पेशेंट को बिल्कुल भी एडजस्टमेंट नहीं करना पड़ता है। उनकी जो फीलिंग होती है वो बहुत ज़्यादा नेचुरल होती है, दिखने में भी वो काफ़ी नेचुरल दिखता है और साथ साथ जो पैलेट पे एक्सटेंशन होता है removable denture का और वगैरह, जो पैलेट के साइड पे भी उसको ताड़ू के साइड पे भी उसकी प्लेट रहती है, वैसी इस ऑप्शन में नहीं रहने की वजह से पेशेंट को काफ़ी हद तक वो इनिशियल टाइम से ही एडजस्ट हो जाता है। इसका डिसएडवांटेज ये है कि आपका जो बोन का डेप्थ है या बोन की जो हाइट है वो बहुत अच्छी होनी चाहिए अगर हमें फिक्स denture चाहिए तो उस केस में, नहीं तो आपके केस में वो ऑप्शन आप नहीं ले पाएंगे। दूसरा है कि क्योंकि ये फिक्स किया जाता है आपके मुंह में तो आपको उसकी क्लीनिंग रेगुलर आपके दांतों के जैसे ही करनी है, बट एवरी सिक्स और every every six to twelve month को आपको डेंटिस्ट के पास जाके भी एक बार उसका क्लीनिंग करवाना ज़रूरी होता है क्योंकि वो वहाँ पर फिक्स किया गया है। और थर्ड डिसएडवांटेज है कि ये क्योंकि इसमें नीचे के साइड पे चार और ऊपर के साइड पे चार, यानी कि टोटल आठ इम्प्लांट का यूज़ होता है मिनिमम, तो आपको कम से कम आठ इम्प्लांट का खर्चा आता है और साथ साथ वो denture का जो भी कॉस्ट रहेगा वो उसमें ऐड हो जाता है। सो ये था थर्ड ऑप्शन। अब बात करेंगे फोर्थ ऑप्शन की। तो जो चौथा ऑप्शन है उसमें किसी भी प्रकार का denture या battisi नहीं दी जाती है, उसमें आपको क्राउन एंड ब्रिजेस दिए जाते हैं। क्राउन और ब्रिज क्या होता है उसके लिए मैंने एक अलग से वीडियो बनाया है जिसका लिंक दे दूंगी, आप उसे भी ज़रूर देखिए। यहाँ पर मैं आपको थोड़ा समझा देती हूँ कि इम्प्लांट के सपोर्ट से ब्रिज देना है। अगर आपके मुंह में एक भी दांत नहीं है तो उस टाइम पे ऊपर के जबड़े में कम से कम छः इम्प्लांट डाले जाते हैं और नीचे के जबड़े में भी कम से कम छः इम्प्लांट डाले जाते हैं। आगे के साइड पे यहाँ पर एक और यहाँ पर एक, उसी के बाजू में एक एक और पीछे के साइड पे एक, ऐसा एक दो तीन चार पाँच और छः इम्प्लांट ऊपर के साइड पे और सेम नीचे के साइड पे छः इम्प्लांट दिए जाते हैं। और वो इम्प्लांट के सपोर्ट से आपको वहाँ पर ब्रिज दिया जाता है, यानी कि जो इसका एक्सपीरियंस है वो एकदम बिल्कुल आपको आपके नेचुरल दांतों के जैसा भी आ सकता है अगर वो अगर आपको अच्छे से सेट हो गया प्रॉपरली, आपका बोन लेंथ वगैरह अच्छा है तो बहुत ही अच्छा रिजल्ट मिलता है ये केस में। उसमें आपके जो यहाँ पर दो इम्प्लांट डाले थे उसके सपोर्ट से आपके आगे के चार या छः दांत डाले जाते हैं, उसके साइड का जो एक इम्प्लांट था वो और उसके पीछे का जो इम्प्लांट था वो दोनों के सपोर्ट पे इस साइड पे चार टीथ और इस साइड पे चार टीथ, ऐसा पूरा ही आर्च को एक ब्रिज दिया जाता है जिसे इम्प्लांट सपोर्टेड ब्रिज कहा जाता है। ये सबसे ज़्यादा कन्वीनियंट, सबसे इजीली एक्सेप्टेबल होता है, पेशेंट को बहुत अच्छे से एडजस्ट हो जाता है। बट इसका एक डिसएडवांटेज यही है कि ये सबसे ज़्यादा कॉस्टली प्रोसेस है। अगर कॉस्ट आपको मैटर नहीं करता है तो आपके लिए ये ऑप्शन का कोई भी डिसएडवांटेज नहीं है, क्योंकि ये आपके पूरे जबड़े में फिक्स हो जाता है इम्प्लांट एंड ऑल, तो आपको उसका नेचुरल दांतों के जैसे ही ब्रशिंग और क्लीनिंग करना है। साल में एक बार डेंटिस्ट विजिट ज़रूर करना है और अगर ज़रूरत है तो आपको उसके क्लीनिंग भी एक बार डेंटिस्ट के पास साल में एक बार करवाना ज़रूरी होता है, डिपेंड होता है आपकी सिचुएशन पे।
और नेक्स्ट डिसएडवांटेज है कि इसके लिए भी आपका बोन का जो विड्थ होता है, हाइट होता है, वो बहुत अच्छी मात्रा में होना ज़रूरी है, तभी आप ये ऑप्शन चूज़ करके उसे आप करवा सकते हैं आपके केस में। सो, दोस्तों ये थे टोटल चार ऑप्शन आपके दांत बिठाने के। अब बात करेंगे कि इसका कॉस्ट क्या आता है। तो जो हमने सबसे पहला ऑप्शन का बात किया था कि कंप्लीट denture यानी कि निकालने पहनने वाला जो बत्तीसी था, उसका कॉस्ट शुरू होता है आठ से दस हज़ार से लेके कम से कम पंद्रह से बीस हज़ार तक आता है। ये मैं इसलिए बता रही हूँ कि मुझे आप हर एक पेशेंट कमेंट करते हैं कि मैम हमें कितना खर्चा आएगा, आप कहाँ पर रहते हैं, आप कहाँ पर ये ट्रीटमेंट करवा रहे हैं, आपके दांत का कंडीशन कैसा है, ये सारे फैक्टर्स अफेक्ट करते हैं। आप कौन सा मटेरियल वाला denture चूज़ कर रहे हैं, वो सारे ही फैक्टर्स अफेक्ट करते हैं आपकी कॉस्टिंग को। सो मैं आपको सिर्फ एक रेंज बता रही हूँ कि आठ से दस हज़ार से शुरू होकर पंद्रह से बीस हज़ार तक भी वो निकालने पहनने वाली बत्तीसी का खर्चा आ सकता है। अगर आप फ्लेक्सिबल वाला denture कर रहे हैं तो उस टाइम पे उसका भी खर्चा एक ट्वेंटी थाउजेंड से शुरू होकर थर्टी थाउजेंड तक भी आ सकता है। टोटली डिपेंड करता है कि आप ये ट्रीटमेंट कहाँ पर करवा रहे हैं। दूसरा ऑप्शन था कि जिसमें हम इम्प्लांट के सपोर्ट से denture बिठा रहे हैं तो उसमें आपको मिनिमम ऊपर दो और नीचे दो, ऐसे चार इम्प्लांट डालना ज़रूरी होता है और एक इम्प्लांट का कॉस्ट मिनिमम बीस हज़ार से स्टार्ट होता है। तो आपको चार इम्प्लांट का कॉस्ट आएगा और प्लस आपका जो बत्तीस से बैठने वाला है उसके ऊपर उसका कॉस्ट उसमें ऐड हो जाता है, तो उतना खर्चा आपको उसका भी आ सकता है। सेम अप्लाइज होता है बाकी के दो ऑप्शन के लिए भी, जिसमें आपको ऊपर चार और नीचे चार, ऐसा टोटल आठ इम्प्लांट डालने हैं। अगर आप implant supported denture fix denture ले रहे हैं तो उसमें भी, और अगर आप इम्प्लांट सपोर्टेड ब्रिज कर रहे हैं तो उसमें आपको मिनिमम ऊपर छः और नीचे छः, ऐसे बारह इम्प्लांट डालने पड़ते हैं। और वो बारह इम्प्लांट के खर्चे के साथ साथ आपको उसके ऊपर कम से कम बारह से चौदह ब्रिज बैठने वाला है, जो अगर आप इम्प्लांट का खर्चा मिनिमम बीस हज़ार आता है। अगर आप सिरामिक वाला ब्रिज करते हैं तो सिरामिक का कॉस्ट मिनिमम ढाई से तीन हज़ार होता है एक दांत का। सो अगर आप ऊपर बारह और नीचे बारह दांत टीथ बिठाते हैं तो चौबीस टीथ को आप ढाई या तीन हज़ार से मल्टीप्लाई करके आपका कॉस्टिंग निकाल सकते हैं। फिर भी ये एक रेंज बताया है, आपका टोटल कॉस्ट आपके डेंटिस्ट पे डिपेंड करता है, जो आपका पूरा चेकअप करने के बाद, आपका ट्रीटमेंट प्लान करने के बाद आपको फाइनल अमाउंट बता सकते हैं। सो, दोस्तों ये थे सारे ही ऑप्शन, उसके एडवांटेज, डिसएडवांटेज और उसका कॉस्टिंग आपके नए दांत बिठाने के लिए। I hope ये वीडियो आपके लिए यूजफुल रहेगा। अगर थोड़ा सा भी पसंद आता है तो प्लीज़ इसे लाइक कर दीजिए, अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ भी ज़रूर शेयर कीजिए। और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, नीचे दिए गए BELL icon को भी ज़रूर प्रेस कीजिए ताकि आने वाली सारी ही वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till that keep smiling, bye bye.